नमस्कार। pregnancy के दौरान white discharge kyo hota hai, इसके आने के कारण क्या है और जब ये आता है तो हमें क्या करना चाहिए और डॉक्टर को कब कंसल्ट करना चाहिए, इसके बारे में एक छोटी सी जानकारी इस vedio में देने जा रही हूँ। तो जैसे कि आपको पता है कि जो pregnancy mein white discharge hota hai वो बहुत ही ज़्यादा नॉर्मल होता है और हर औरत को white discharge की समस्या होती है। तो बहुत सी ऐसी महिलाएं हैं जिन्हें pregnancy के दौरान white discharge ज़्यादा आता है तो बहुतों को कम भी आता है। तो जैसे कि आपको पता है कि white discharge को हम ल्यूकोरिया के नाम से जानते हैं। pregnancy के दौरान white discharge में बहुत तरह के बदलाव देखने को मिलते हैं। उसके टेक्सचर, उसके कलर और उसके वॉल्यूम में बहुत बदलाव देखने को मिलते हैं, जिससे हम पहचान सकते हैं कि white discharge हमारे लिए कब नॉर्मल है और कब हमारे लिए इन्फेक्शन का खतरा बन गया है। तो सबसे पहले लोग प्रश्न करते हैं कि white discharge होता क्या है। तो white discharge होता है वो गर्भाशय ग्रीवा और वजाइनल में तरल बनाता है, जिसकी वजह से शरीर की जितनी भी गंदगी होती है वो पूरी बाहर निकलती है, या यूँ कहें कि जो शरीर में मृत कोशिकाएं होती हैं वो white discharge की वजह से बाहर निकलते हैं, जो कि अच्छी चीज़ है और ये होनी भी चाहिए। अब जानते हैं कि white discharge होने का reason क्या है, कारण क्या है। pregnancy में एस्ट्रोजन की मात्रा ज़्यादा बढ़ने पर जो आपके जो पेल्विक एरिया का जो हिस्सा होता है वहाँ पर ब्लड फ्लो ज़्यादा बढ़ने लग जाता है, जिसकी वजह से आपका जो म्यूकस होता है, जो झिल्लियाँ होती हैं वो उत्तेजित होने लग जाती है, जिसकी वजह से आपको white discharge ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये तो रहा कारण। अब बात करते हैं कि जब white discharge होता है तो हमें क्या करना चाहिए। अगर pregnancy के दौरान आपके प्राइवेट पार्ट में बहुत ज़्यादा डिस्चार्ज हो रहा है और उसमें बहुत ज़्यादा बदबू आ रही है तो ये इन्फेक्शन का संकेत है। इसके लिए डॉक्टर आपको एंटीबायोटिक दवाई दे सकते हैं, या ये कहें कि डॉक्टर आपके वजाइनल में कुछ दवाइयाँ रख भी देते हैं जिससे आपको इन्फेक्शन का खतरा कम हो जाए, और ज़्यादा इन्फेक्शन बढ़ने पर डॉक्टर आपको दवाइयाँ सजेस्ट करते हैं जो आप मुंह के द्वारा ले सकती हैं। अब डॉक्टर को कब दिखाना चाहिए, कब आपको ऐसा लगता है कि अब टाइम आ गया कि हमको डॉक्टर को दिखाना है? तो सबसे पहले अगर आपके प्राइवेट पार्ट से जो white discharge निकला उसमें काफ़ी ज़्यादा बदबू आ रही हो, उसमें जलन हो रही हो, उसमें दर्द हो रहा हो, खुजली हो रही हो, तो ऐसे टाइम पे आपको डॉक्टर को दिखाना है। और एक और चीज़ का रखना है ध्यान कि आपको जो डिस्चार्ज है अगर ज़्यादा गाढ़ा, हरा या पीला आ रहा हो तो भी आपको डॉक्टर को दिखाना है। और अगर आपको सेक्स करते वक्त भी पेन हो रहा हो तो भी आपको डॉक्टर को दिखाना है। और अगर आपको ब्लीडिंग हो रही हो, स्पॉटिंग हो रही हो तो भी डॉक्टर को तुरंत से तुरंत कंसल्ट करना है। तो आशा करती हूँ कि मैंने आपके डाउट क्लियर कर दिए होंगे और आप स्वस्थ रहिए, बस इसी उम्मीद के साथ मैं फिर मिलूंगी नेक्स्ट vedio पे। तब तक बने रहिए इस चैनल पे। आप सभी का बहुत बड़ा नमस्कार।